हेलो नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Railways Crackers में आपका। फ्रेंड्स, सोल्जर जनरल ड्यूटी का अलवर का जो है ना क्वेश्चंस पेपर मैं लेके आ चुका हूँ। इसमें फ्रेंड्स मैं जीडी के क्वेश्चंस और क्लर्क के दोनों क्वेश्चंस मैं कराने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्वेरीज मैं सारे कराऊंगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देख लीजिएगा। सो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चंस को। स्टार्ट करने से पहले छोटी सी विनती, अगर आप INDIAN ARMY की तैयारी कर रहे हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए, क्योंकि बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं इस वीडियो के माध्यम से मैं कराने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड, देर न करते वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, INDIAN ARMY के दो दो हज़ार बीस के क्वेश्चंस इसी प्रकार के आएंगे और ये तेईस फरवरी का क्वेश्चन है। तेईस फरवरी के किस प्रकार से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, जितने भी डिपार्टमेंट हैं, जितने भी रीज़न है, सभी के रीज़न, सभी रीजन्स का हम लोग बारी बारी से क्वेश्चंस करा रहे हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करने वाले हैं आप। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आपको ये फ़ायदा होगा कि वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचेंगे INDIAN ARMY के। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो मदन मोहन मालवीय। बहुत सारे एग्जाम्स में मैंने इसको क्वेश्चन का एनालिसिस मैंने करा रखा हूँ, जाके देख सकते हो, बहुत हेल्प कब मिलेगा आपको। भारत में शहीद दिवस कब मनाया जाता है? तो भारत में जो शहीद दिवस मनाया जाता है वो तीस जनवरी को मनाया जाता है। अगर थल सेना की बात करें कि थल सेना कब मनाया जाता है, तो थल सेना आपका प्रतिवर्ष पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। भारतीय थल सेना, थल सेना में कितनी कमाने हैं फ्रेंड? तो भारतीय थल सेना में जो है आपकी सात कमाने हैं। कितने कमाने हैं? सात कमाने हैं, ठीक है। इंडिया गेट किस आ, किस बाहर में स्थित है? तो याद रखिए फ्रेंड्स, इसमें पूछा क्या गया था, इंडिया गेट किस राज्य में स्थित है, इस टाइप से पूछा गया है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। इंडिया गेट अगर पूछा जाए तो दिल्ली में स्थित है, अगर गेटवे ऑफ इंडिया पूछा जाए तो वो मुंबई में स्थित है, कंफ्यूज मत होइएगा। गेटवे ऑफ इंडिया अलग है, इंडिया गेट अलग है। तो बहुत सारे क्वेश्चन बच्चे अगर जो पढ़ाई नहीं कर पा रहे पाते हैं इंग्लिश वे में, तो उनको प्रॉब्लम हो जाती है। गेटवे ऑफ इंडिया सोचते हैं कि भाई इंडिया गेट के बारे में पूछा गया है, अगर इंडिया गेट के बारे में पूछा जाए तो वो भी बोलते हैं इंडिया गेट के बारे में पूछा गया है, तो कंफ्यूज मत होइए भाई लोग। मैंने आपको बताया है इंडिया गेटवे ऑफ इंडिया जो है मुंबई में स्थित है, इंडिया गेट जो है आपका दिल्ली में स्थित है। किस कानून के विरोध में महात्मा गांधी ने उन्नीस सौ तीस में दांडी मार्च किया था? तो याद रखिए फ्रेंड्स, नमक कानून। याद रखिए फ्रेंड्स, महात्मा गांधी और इरविन एक्ट के ऊपर भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो वो दोनों एक्ट के अंतर्गत भी क्वेश्चंस बन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाभारत ग्रंथ किसने, किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये वेद व्यास द्वारा लिखी गई है। महाभारत, अगर हम रामायण के बारे में बात करते हो वाल्मीकि द्वारा वो लिखी गई है। रामचरितमानस की बात करें तो वो तुलसीदास द्वारा लिखी गई है रामचरितमानस, ठीक है। महाभारत ग्रंथ जो है ना किसके द्वारा लिखी गई है? वेद व्यास। अगर पूछा जाए कि देखिए इसमें इंग्लिश में भी लिखा गया है महाभारत का, तो सर चार्ल्स के द्वारा ये लिखी गई है इंग्लिश में, ठीक है। भारत के संविधान में अनुच्छेद सत्रह में किस विषय का उल्लेख किया गया? तो अस्पृश्यता को हटाने का उल्लेख किया गया अनुच्छेद सत्रह में।
क्वेश्चन को देखिए और क्वेश्चंस को करने की कोशिश करिए। देखिए क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाते हैं वो भी आपके लिए बहुत बड़ा फैक्ट बन जाता है। भारत के संविधान में अनुच्छेद सत्रह में किस विषय का उल्लेख किया गया? तो अस्पृश्यता को हटाने का उल्लेख किया गया है। देखिए अक्षरधाम मंदिर पूछा गया है फ्रेंड्स किस राज्य में स्थित है? तो अक्षरधाम जो मंदिर है वो आपका गुजरात में स्थित है। अक्षरधाम मंदिर, मंदिर से याद आया कि हमें मंदिर के भी जितने भी मंदिर प्रसिद्ध मंदिर हैं सभी के क्वेश्चंस करने हैं। क्वेश्चंस करने से आपको ये फ़ायदा मिलता है, क्वेश्चन करने से आपका जो है ना पार्ट जो है ना सुपर पार्ट जो है ना सॉलिड हो जाता है। याद रखिए फ्रेंड्स, आपने जो मेन काम कर रखा है, आपने जो है आपका रनिंग और मेडिकल क्लियर है, बस आपको छोटी सी वे में एग्ज़ाम पास करना होता है। ये एग्ज़ाम पास करने के बाद आपको डायरेक्ट वर्दी मिलती है। वर्दी वो ऐसी वर्दी जो कि भारत के हर एक लड़के या लड़कियाँ पाना चाहते हैं। तो याद रखिए फ्रेंड्स, कोशिश करना है हमें उस देश का नाम रोशन करने के लिए, उस देश के हर एक बच्चे को मैं बता रहा हूँ फ्रेंड्स, इतना मेहनत करना है कि उस देश के तिरंगे में लाज ना आनी चाहिए, उस लाज को हमें बरकरार रखना है और उसको अपने सर के कलम मतलब सर के माथे के ऊपर छपकाना है उस लाज को। तो याद रहे फ्रेंड्स, मेहनत करनी है और पसीना बहाना है, ठीक है। राणा प्रताप सागर परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थित है फ्रेंड्स? राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से फ्लाइंग सिख के नाम से किसे जाना जाता है? तो मिल्खा सिंह को फ्लाइंग सिख के नाम से भी जाना जाता है। याद रहे फ्रेंड्स, इनका मूवी भी आया था मिल्खा सिंह के नाम से। मिल्खा सिंह में बहुत अच्छी से उन्होंने मेहनत किया था, मूवी का नाम था मिल्खा सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा देश लैंड ऑफ थाउजेंड लैंग्स के नाम से जाना जाता है? तो फिनलैंड, याद रखिएगा, लैंड ऑफ थाउजेंड लैंग्स के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में बताया गया है कि भारत की सरकारी भाषा है तथा इसकी लिपि देवनागरी है? क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा। देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद में बताया गया है कि भारत की सरकारी भाषा है और इसकी लिपि जो है ना देवनागरी लिपि बताई गई है? तो इसका आंसर है फ्रेंड्स अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस के अंतर्गत आपको देखने को मिल जाएगा। मुगल वंश का अंतिम शासक कौन था फ्रेंड? तो मुगल वंश का अंतिम शासक हो जाएगा बहादुर शाह जफर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महर्षि दयानंद सरस्वती एक महान हिंदू धार्मिक विद्वान, सुधारक और डैश के संस्थापक थे। तो मैं आपको बता दूं, महर्षि दयानंद सरस्वती, ये क्वेश्चन थोड़ा घुमावदार था। इसके जो है संस्थापक जो है ना, ये आपके आर्य समाज के संस्थापक थे। याद रहे फ्रेंड्स, महर्षि दयानंद सरस्वती और स्वामी विवेकानंद दोनों दोनों अलग-अलग जो है ना संस्थापक थे आर्य समाज के, और वो अलग समाज के संस्थापक थे। पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो फ्रेंड्स बहुत सारे बच्चे गलत लिख के आ गए हैं, तो लियाकत अली खान जो है पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, मैं सोल्जर से क्लर्क का SKT का मैं पे, पेपर लेके आया हूँ, जो कि MIRC का अहमदनगर का question paper है। question paper में देखिएगा कि किस टाइप के क्वेश्चन बन रहे हैं। क्वेश्चन को देखने के बाद आप वीडियो को शेयर करना मत भूलिए। भारत का राष्ट्रीय फूल, देखिए फ्रेंड्स ये बेसिकली ये GD के टाइप का question paper है, लेकिन आप कंफ्यूज मत होइएगा, ये आप सोच के मत घबराइएगा कि ट्रेडमेन का क्वेश्चन है, थोड़ा सॉरी यहाँ क्लर्क का क्वेश्चन है, थोड़ा टफ आएगा, टेक्नीशियन का पेपर है तो थोड़ा थोड़ा टफ आएगा। नहीं, ये देखिए बताया क्या जाता है, अगर आपका GD का पेपर है तो वो आपका बहुत ही सिंपल सा आएगा, याद रखिए एट्थ पास का आता है। अगर आपके ये क्लर्क का पेपर है तो GD के लेवल का आता है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, थोड़ा सा लेवल इधर उधर हो सकता है, बट हाँ क्वेश्चन तो सेम लेवल के ही रहते हैं। आपको ज़्यादा हार्ड वे में भी नहीं जाना है, ज़्यादा हार्ड वे में जाओगे तो आपका पढ़ाई नुकसान हो सकता है। इसलिए मैंने भी जो भी क्वेश्चंस कराए हैं, पाँच सौ प्लस क्वेश्चंस कराए हैं, बहुत ही ईजी लेवल के क्वेश्चन कराए हैं, कुछ कुछ क्वेश्चन अच्छे लेवल के हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हेल्प करने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शून्यकाल क्या कहलाता है? तो फ्रेंड देखिए शून्यकाल जो संसद का प्रश्नकाल के बाद का समय जो है ना शून्यकाल कहलाता है। चंगेज़ खान ने किसकी स्थापना की थी? तो चंगेज़ खान ने मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग। अपने देखिए अपने देखिए क्या पूछा, अपने डेक्कन अभियान के दौरान अलाउद्दीन खिलजी की सेना का कमांडर कौन था? तो मलिक कफूर। बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है और याद रहे फ्रेंड्स सी एच एस एल जो S S C C H S L का एग्जाम हो रहा है उसके एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। और मैं बता दूं फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चन है मैं आपको जब भी S S C C H S L के एग्जाम अभी चल रहे हैं जैसे ख़त्म होंगे उनके सारे के सारे पेपर मैं इसके लिए ही बनाऊंगा, आर्मी के लिए ही बनाऊंगा और वो पेपर आपको देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि जी बहुत सारे क्वेश्चन अच्छे लेवल के हैं, क्लर्क के लेवल के हैं, GD के लेवल के हैं, तो वो क्वेश्चन भी आप करना बहुत आवश्यक हो जाएगा। भारतीय संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य वर्ष डैश में बना है, तो 1945 ईस्वी में राष्ट्र संघ का सदस्य बना है। प्रोटॉन का आवेश क्या है फ्रेंड? तो प्रोटॉन का जो आवेश है वो धनात्मक होता है, याद रखिए फ्रेंड्स, ऋणात्मक नहीं धनात्मक, ठीक है। प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक कौन सा है? तो प्राकृतिक गैस याद रखिए फ्रेंड्स एलपीजी की गैस में याद रहे मीथेन और ब्यूटेन देखने को मिलता है, सॉरी यहाँ पर प्रोपेन और ब्यूटेन देखने को मिलता है एलपीजी गैस में, लेकिन यहाँ पर मीथेन और इथेन देखने को मिल जाएगा प्राकृतिक गैस में। यहाँ पर मीथेन बेसिकली ज़्यादा मात्रा में रहता है मुख्य घटक के रूप में, तो प्राकृतिक गैस अर्थात नेचुरल गैस जो रूप में होता है वो मीथेन ज़्यादा होता है। केचुए का शरीर किस कर, प्रकार का होता है फ्रेंड? वो खंड युक्त प्रकार का होता है केचुए का शरीर। और खंड युक्त के प्रकार का होने के मतलब होता है क्या, खंड युक्त का प्रकार अर्थात उसमें बहुत सारे मात्राएं देखने को मिलती है। टाइफॉइड किसके कारण होता है फ्रेंड? तो टाइफॉइड एक जो है जीवाणु है जिसका नाम है सैल्मोनेला टाइफी, उसके कारण होता है टाइफॉइड, जो जीवाणु बैक्टीरिया रहित तो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है, गैस वेल्डिंग में प्रयोग की जाती है, कौन सा प्रयोग किया जाता है फ्रेंड? तो एसिटिलीन प्रयोग की जाती है गैस वेल्डिंग में। तो याद रहे friends, please share for more videos. अगर आपको INDIAN ARMY के और भी वीडियो चाहिए तो प्लीज़ यार इसको वीडियो को शेयर करिएगा। Thanks for watching. Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स। जय हिंद, जय वंदे मातरम। और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर करना मत भूलिए। Thank you, thank you for watching. धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।